Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल IndoLogus में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे Milkha Singh जी से रिलेटेड, और यहाँ पे हम टॉप 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। एंड आप सभी को पता होगा Milkha Singh जो है भारत के महान एथलीट रह चुके हैं। तो Milkha Singh जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है भारत के, तो इनसे रिलेटेड आपके लिए आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। तो आइए देखते हैं Milkha Singh जी से रिलेटेड टॉप 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहले देख लेते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन। Milkha Singh जी की नेशनैलिटी इंडियन थी, आप सभी को पता होगा। इनका जन्म हुआ था 20 नवंबर 1929 को पंजाब के गोविंदपुरा में, जो ब्रिटिश इंडिया का समय का पंजाब था, वहाँ के गोविंदपुरा में इनका जन्म हुआ था। एंड ये गोविंदपुरा पंजाब जो है वर्तमान में पाकिस्तान में, तो ये आपको याद रखना है। इनकी, इनका निधन हुआ था, हुआ है 18 जून 2021 को, तब यह 91 वर्ष के थे, याद रखिएगा। एंड कहाँ पर हुआ है इनका निधन? चंडीगढ़ में हुआ है, पता होना चाहिए आपको। इनकी पत्नी का नाम था निर्मल सैनी। इन दोनों की शादी हुई थी 1963 में। एंड निर्मल सैनी के भी कुछ दिन पहले ही निधन हुआ है, मतलब 5-6 दिन पहले ही निधन हुआ था इनका भी। एंड इनके निधन के 3-4 दिन बाद ही Milkha Singh जी का भी निधन हो गया है। Milkha Singh जी को एक अवार्ड भी मिला है, पद्मश्री अवार्ड। इसके बारे में आगे क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। एंड आपको मैं बता दूं, जो निर्मल सैनी है, जो कि Milkha Singh जी की पत्नी थी, धर्मपत्नी, वह वॉलीबॉल प्लेयर भी रह चुकी हैं। तो Milkha Singh जी एथलीट थे एंड इनकी पत्नी जो है निर्मल सैनी, यह वॉलीबॉल प्लेयर रह चुकी हैं। आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। पहला प्रश्न तो आपसे ये पूछा जाएगा कि Milkha Singh was related to which sports, Milkha Singh किस खेल से संबंधित थे? तो यहाँ पर आपका उत्तर होगा ऑप्शन डी एथलीट। याद रखिएगा Milkha Singh जी का संबंध एथलीट से था, Milkha Singh जी धावक थे। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्रश्न है Milkha Singh was known by which of this surnames. Milkha Singh को इनमें से किस उपनाम से जाना जाता था? तो Milkha Singh का जो एक उपनाम भी था जिस नाम से यह जाने जाते थे, मशहूर थे, तो इनका उपनाम था फ्लाइंग सिख। याद रखिएगा फ्लाइंग सिख के नाम से Milkha Singh जी को जानते हैं। ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है कि फ्लाइंग सिख के नाम से हम किन्हें जानते हैं, तो आपका उत्तर होगा Milkha Singh. चलो आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है who gave the name flying Sikh to Milkha Singh. Milkha Singh को फ्लाइंग सिख का नाम किसने दिया था? अभी हमने पिछले प्रश्न में किया कि Milkha Singh जी को हम फ्लाइंग सिख के नाम से जानते थे, और इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि Milkha Singh को फ्लाइंग सिख का नाम किसने दिया था? तो यहाँ पर सही उत्तर है ऑप्शन सी अयूब खान। याद रखिएगा अयूब खान के द्वारा Milkha Singh को फ्लाइंग सिख का नाम दिया गया था। इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी भी है।
Milkha Singh को पहली बार 1960 में फ्लाइंग सिख कहा गया था। यह उपनाम उन्हें पाकिस्तान के राष्ट्रपति आयुब खान ने दिया था। याद रखिएगा, 1960 में आयुब खान ने इंडो पाक स्पोर्ट्स मीट के लिए Milkha Singh को पाकिस्तान आमंत्रित किया था। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इनका जन्म जो है पाकिस्तान में हुआ था, लेकिन यह पाकिस्तान को छोड़कर भारत आ गए थे। तो यहीं पर देखो, इनको आमंत्रित किया गया था पाकिस्तान में स्पोर्ट्स मीट के लिए। Milkha Singh वहाँ पर जाना नहीं चाहते थे, लेकिन जो हमारे उस समय के देश के प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी, इन्होंने Milkha Singh को पाकिस्तान जाने के लिए कहा। तब Milkha Singh जी जो है पाकिस्तान गए थे। एंड Milkha Singh ने 200 मीटर स्प्रिंट रेस में पाकिस्तान के जो सुपरस्टार थे अब्दुल खलीक, उनको आसानी से हराकर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। किन्होंने जीता? Milkha Singh ने। एंड Milkha Singh ने किन्हें हराया? जो पाकिस्तान के सुपरस्टार थे अब्दुल खलीक को। एंड इसी के समय जो है, जो मेडल सेरेमनी थी, उसी समय जो पाकिस्तान के आयुब खान जो राष्ट्रपति थे उस समय, उन्होंने ही Milkha Singh को पहली बार फ्लाइंग सिख का नाम दिया था। तो याद रख सकते हो आप। आगे देखते हैं प्रश्न है, when was Milkha Singh honoured with the Padmashri award? Milkha Singh को पद्मश्री सम्मान से कब सम्मानित किया गया था? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1959 को Milkha Singh को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। एंड आप सभी को पता होगा पद्मश्री अवार्ड जो है इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, पता होना चाहिए आपको। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है तो वो है भारत रत्न। भारत रत्न के बाद है पद्म विभूषण, उसके बाद है पद्म भूषण एंड चौथे नंबर पर है पद्मश्री। एंड Milkha Singh को 2001 में अर्जुन अवार्ड भी देने की घोषणा की गई थी, लेकिन Milkha Singh ने इसे लेने से इनकार कर दिया था। एंड बाद में इन्होंने इसकी वजह बताई कि आजकल जो अवार्ड हैं वो मंदिर में प्रसाद की तरह बांटे जाते हैं, इसलिए मुझे यह अवार्ड नहीं चाहिए। तो इन्होंने रीजन दिया था। 2001 में इनका नाम भी आया था अर्जुन अवार्ड के लिए, लेकिन इन्होंने मना कर दिया था। आगे देखते हैं प्रश्न है, name the first international race in which Milkha Singh participated. पहली अंतर्राष्ट्रीय दौड़ का नाम बताइए जिसमें Milkha Singh ने भाग लिया था। तो पहला अंतर्राष्ट्रीय दौड़ था मेलबर्न ओलंपिक का, जिसमें Milkha Singh ने पार्टिसिपेट किया था। तो ये याद रख सकते हो आप, पहला इंटरनेशनल रेस था ये जिसमें Milkha Singh ने पार्टिसिपेट किया था। एंड अगर मैं आपको बता दूं, Milkha Singh ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था 200 मीटर रेस एंड 400 मीटर रेस में। एंड यह मेलबर्न ओलंपिक हुआ था 1956 में, लेकिन यहाँ पर जो है Milkha Singh फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए थे क्योंकि उन्हें ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं था इंटरनेशनल रेसेस का। आगे देखते हैं, प्रश्न है, in which year did Milkha Singh represent India at the Tokyo summer Olympic? Milkha Singh ने किस वर्ष टोक्यो के ग्रीष्म ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा वर्ष था जिसमें Milkha Singh ने पार्टिसिपेट किया था टोक्यो ग्रीष्म ओलंपिक में, जिस समय इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया था। तो बताइए किस वर्ष का था वो टोक्यो समर ओलंपिक? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1964। याद रखिएगा 1964 टोक्यो ओलंपिक में Milkha Singh ने रिप्रेजेंट किया था भारत को। आगे देखते हैं प्रश्न है, how many gold medals did Milkha Singh win for India in the Asian Games? Asian Games में Milkha Singh ने भारत के लिए कितने गोल्ड मेडल जीते थे, ये आपसे प्रश्न में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर सही उत्तर है ऑप्शन सी, टोटल चार गोल्ड मेडल जीते हैं Milkha Singh ने एशियन गेम्स में भारत के लिए। देखिए यहाँ पर सिर्फ एशियन गेम्स की बात हो रही है, पूरे मतलब सभी गेम्स की बात नहीं हो रही है, सिर्फ एशियन गेम्स की बात हो रही है। तो एशियन गेम्स में Milkha Singh ने टोटल चार गोल्ड मेडल जीते हैं भारत के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं Milkha Singh won four gold medals for Indian India in the Asian Games. In the first, जो पहला एशियन गेम्स हुआ था 1956 में, तब इन्होंने 200 मीटर और 400 मीटर रिले में गोल्ड मेडल जीता था। एंड इसके बाद इन्होंने जो उन्नीस सौ बासठ का एशियन गेम्स था उसमें 400 मीटर एंड जो 400 मीटर का जो, जो चार लोग पार्टिसिपेट करते हैं उसमें रिले रेस में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। देखो जो यहाँ पे four into four hundred metre relay race लिखा है ना, इसमें चार सौ चार प्लेयर पार्टिसिपेट करते हैं एंड चारों प्लेयर जो है चार चार सौ मीटर दौड़ते हैं, यानी टोटल कितना हो गया सोलह सौ मीटर का रिले रेस हो गया। याद रखिएगा। आगे देखते हैं प्रश्न है, the race of my life and autobiography of which Indian athlete. The race of my life किस भारतीय एथलीट की आत्मकथा है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी Milkha Singh की यह आत्मकथा है। इसे आप याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपसे एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, याद रख लेना। The race of my life and autobiography of Milkha Singh. अगर हम बात करें तो Milkha Singh के साथ यहाँ पे कॉथर थी साथ में इनकी बेटी सोनिया सनवाल का, याद रख सकते हो। एंड जो Milkha Singh जी के ऊपर फिल्म जो बनी है भाग मिल्खा भाग, वह फिल्म जो है इसी ऑटोबायोग्राफी पर बेस्ड है। आगे देखते हैं प्रश्न है, which actor played the character of Milkha Singh in the film Bhaag Milkha Bhaag on the life of Milkha Singh. Milkha Singh के जीवन पर एक फिल्म बनी है, आप सबने देखी भी होगी, भाग मिल्खा भाग। तो पूछा जा रहा है आपसे प्रश्न में कि भाग मिल्खा भाग फिल्म में Milkha Singh का किरदार किस अभिनेता ने निभाया? तो यहाँ पर सही उत्तर है ऑप्शन बी फरहान अख्तर। याद रखिएगा फरहान अख्तर ने भाग मिल्खा भाग में Milkha Singh जी का रोल निभाया था।
एंड अगर हम बात करें तो भाग मिल्खा फिल्म जो है, भाग मिल्खा भाग फिल्म, यह रिलीज हुई थी 12 जुलाई 2013 को। एंड इस फिल्म के डायरेक्टर थे राकेश ओम प्रकाश मेहरा। एंड इस फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी थी प्रसून जोशी ने, तो ये भी आप याद रख सकते हो। अगला प्रश्न देखते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि Milkha Singh जी के पुत्र से संबंधित है। पूछा जा रहा है Jeev Milkha Singh was related to which sports. Jeev Milkha Singh किस खेल से संबंधित है? तो मैंने आपको जैसे कि बताया कि जीव Milkha Singh जो है यह Milkha Singh जी के पुत्र हैं एंड इनका संबंध संबंध जो है गोल्फ से है, यानी जीव Milkha Singh जो है यह गोल्फ खेलते हैं, याद रखिएगा। Milkha Singh एथलीट से संबंधित है एंड इनके बेटे जो है जीव Milkha Singh, इनका संबंध गोल्फ से है। एंड इनकी जो पत्नी थी निर्मल जी, वो वॉलीबॉल से संबंधित है, याद रखना है आपको। एंड ये जीव Milkha Singh की अगर हम बात करें तो यह भारत के पहले प्लेयर थे जिन्होंने ज्वाइन किया था यूरोपियन टूर को 1998 में। एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन्हें अवार्ड इन्हें अवार्ड दिया था पद्मश्री अवार्ड कब? 2007 में। इसे भी आपको याद रखना है। तो आज के लेक्चर में इतना में ही है, और आगे देख लो कुछ और Milkha Singh जी के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। Milkha Singh ने आप अगर हम बात करें Milkha Singh जी के बारे में, तो इन्होंने फर्स्ट गोल्ड मेडल जीता था इंडिया के लिए कब? ट्रैक एंड फील्ड इवेंट था यह, 1958 का कॉमनवेल्थ गेम्स था उस समय। And no one could break this record for 52 years, बावन साल तक इस रिकॉर्ड को किसी ने नहीं तोड़ा था। बाद में इस रिकॉर्ड को तोड़ा दो हज़ार दस में कृष्णा पुनिया ने, एंड उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था डिस्कस थ्रो में, तब जाके Milkha Singh जी का रिकॉर्ड तोड़ा था। कब का? 1958 वाला, जो इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीता था। And he is the only athlete to win gold at 400 meters at the Asian Games as well as the Commonwealth Games. Milkha Singh जो है एकमात्र ऐसे एथलीट हैं जो Commonwealth Games and Asian Games दोनों में 400 मीटर में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं, याद रखिएगा। एंड Milkha Singh जो है तीन बार ओलंपिक में भारत को भारत के लिए रिप्रेजेंट कर चुके हैं भारत को। 1956 का समर ओलंपिक था जो मेलबर्न में हुआ था उसमें, 1960 का जो समर ओलंपिक जो रोम में हुआ था उसमें Milkha Singh ने भारत को रिप्रेजेंट किया। एंड साथ में 1964 का जो समर ओलंपिक था जो टोक्यो में हुआ था उसमें भी Milkha Singh जी ने भारत को रिप्रेजेंट किया था। एंड गोल्ड मेडल्स के बारे में आपको बताया मैंने, एशियन गेम्स में 1958 एंड 1962 में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। टोटल चार गोल्ड मेडल जीते थे इन्होंने एशियन गेम्स में। आज के वीडियो में इतना ही। Milkha Singh जी के बारे में अगर आपको आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching video, thank you so much.